इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेत से ली गई। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। आगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Citazine P-Tablet is a combination of two medicines used in the treatment of stroke. यह मस्तिश्क में तंत्रिका कोशिकाओं को नुकसान से बचाता है और शतिग्रस्त तंत्रिका कोशिकाओं की मरम्मत करने में भी मदद करता है. यह दवा केवल डॉक्टर द्वारा बताय जाने पर ही ली जानी चाहिए. इसे हर रोज एक ही समय पर लें क्यूंकि यह शरीर में दवा का निरंतर स्तर बनाय रखने में मदद करता है. इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक और अवधी में ही लें और अगर आप कोई खुराक लेना भूल गए हैं तो उसे जल्द ही ले लें. बहतर महसूस होने के बावजूद भी दवा की कोई खुराक ना छोड़ें और इलाज का कोस पूरा खत्म करें. ये आवश्यक है कि डॉक्टर से बात किये बिना इस दवा को अचानक बंद न किया जाए क्योंकि इस से आपके लक्षनों की अवस्था और भी खराब हो सकती है. इस दवा के कुछ सामाने साइड इफेक्ट में हाइप अक्टिविटी, पेट में दर्द, घबराहट और बलड प्रेशर घर जाना शामिल है. हाला कि ये अस्थाई हैं और आम तोर पर अपने आप ही ठीक हो जाते हैं. अगर ये कम नहीं होते हैं या आपको परिशान करते हैं तो कृपया अपने डॉक्टर से परामर्ष लें. इस दवा को लेते समय खुद को हाइडरेट रखने के लिए पर्याप्त मातरा में फ्लूइड पीए क्यूकि इस दवा से डायरिया यानि की दस्थ हो सकता है. इस दवा से वजन बढ़ सकता है और इसे नियंत्रत करने के लिए आपको एक संतुलित डायट लेनी चाहिए और नियमित रूप से व्यायाम करना चाहिए. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें. और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.